रोमन संख्यांक संख्याओं को लिखने की एक पुरानी पद्धती है जिसे रोमन संख्यांक कहा जाता है हम गड़ियों में आज भी रोमन संख्या के अंकों को देख सकते हैं यहां पर हम देख रहे हैं आई को एक के रूप में प्रियोग में लिया जाता है V को 5 के रूप में, X को 10 के रूप में, L को 50 के रूप में, C को 100 के रूप में, D को 500 के रूप में, और M को 1000 के रूप में प्रयोग में लिया जाता है हम इस सारने के माध्यम से रोमन संख्याओं को हिंदू-अरेबिक संख्याओं में बदल सकते हैं और हिंदू-अरेबिक संख्याओं को रोमन संख्यांक में भी बदल सकते हैं इसके लिए हमें कुछ नियमों का खास ध्यान रखना होता है जैसे रोमन संख्या कि यदि बार-बार पुन्दावर्ती होती है तो उसे आपस में जोड लिया जाता है अर्थात हमने एक्स एक्स लिखा तो इसका अर्थ हुआ कि 10 और 10 बीस के बराबर हो गया परन्तु रोमन संख्या तीन बार से अधिक कभी नहीं आती तीन बार से अधिक पन्दावर्ती नहीं होती है और अंक V, L और D की कभी पन्दावर्ती नहीं होती अर्थात हमें यदि 30 लिखना है तो हम X, X, X लिखकर 30 लिख सकते हैं परन्तु यदि 40 लिखना है तो हम X, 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 X नहीं लिख सकते यह गलत हो जाएगा क्योंकि रोमन संख्याइं तीन बार से अधिक नहीं आ सकती इसलिए यह गलत है दूसरा नियम है यदि छोटे मान वाली संख्या बड़े मान वाली संख्या के दाई और आती है तो वे आपस में जुड़ जाती है जैसे X, I अर्थात 10 और 1 इसका मान 11 हो गया परन्तो यदि छोटे मान वाली संख्या बड़े मान वाली संख्या के बाई और आती है यानि कि I X हम लिखते हैं यहाँ पर I छोटे मान वाली संख्या है और X बड़े मान वाली संख्या में से घट जाती है जैसे 10 में से एक गया तो नो दूसरा नियम यह हुआ तीसरा नियम है V, L और D कभी भी बड़े मान वाले संख्या के बाई और नहीं दिखाई देते V, L, D कभी भी बड़े मान वाले संख्या के बाई और नहीं दिखे जाते जैसे हमें 45 लिखना हूँ हम जानते हैं कि L का भी प्राए 50 और इसके बाई और V लिखकर हम 45 कर दें तो यह है पूरी तरह से गलत हो जाएगा हम दाई और इसका प्रियोग कर सकते हैं जैसे हमने L V लिखा तो इसका भी प्राए 50 और पांच बराबर पच्पन यह एक सही संख्या है यदि इन नियमों का हम प्रियोग करते हैं तो रोमन संख्या बड़ी आसानी से लिखे जा सकते हैं हम उदारन लेते हैं जैसे हमें 69 को रोमन संख्या में बदलना है हम जानते हैं 69 दन 9 होता है 60 को हम 50 दन 10 के रूप में लिख सकते हैं और 9 को दन 9 50 को हम L के रूप में लिख सकते हैं 10 को X और 9 को लिखने के लिए हमें फिर 10 में से एक घटाना है अर्थात IX लिखना होगा इस तरह से 99 को LXIX लिखा जाएगा एक उदारन और लेते हैं हमें 98 को रोमन संख्या में लिखना है हम जानते हैं कि 98 में 90 दन 8 होते हैं 90 को लिखने के लिए 100 में से 10 कटा देंगे और 7 में 8 लिखेंगे हम जानते हैं कि 100 को C से दर्साया जाता है उसके बाइं और X लगा देंगे अर्थात 100 में से 10 कम 90 और 8 लिखने के लिए V से 5 और उसके साथ 3 बार I लगाएंगे तो यह 8 बन जाएगा अर्थात 98 में लिखने के लिए X, C, V, I, I, I संकेत का प्रियोग करेंगे इस तरह से हम रोमन संख्यांग लिख सकते हैं करेंगे